कंगना आपने बेबाक रवये के लिए काफी पसंद की जाती है उनके फैन्स से पर उनके इसी बेबाक रवये ने उन्हें कहीं न कहीं उनके फैन्स का कहीं न कहीं दिल दुखाया है और उन्हें उनके फैन्स से नापसंद करने की करने की मजबूरी में डाल रहे हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Bollywood actress Kangana Ranaut हमेशा ही विवादों में घिरी रहती है वो हमेशा ही अपने tweets के लिए काफी विवाद खड़ा करती है अभी हाल ही में Kangana Ranaut ने Bollywood actress तापसी पन्नू पर tweet करते हुए लिखा कि वो भी great actress है जैसे कि हम सभी जानते कि कुछ वक्त पहले ही रहाना की tweet पर उन्होंने tweet किया था और उस वज़ब जैसे भी वो काफी मुद्दे में आई थी उन्होंने काफी मुद्दे खड़े कीए पर जैसे कि हम सभी जानते हैं कि इंडिया जो है वो एक democratic country है और इस country में हर किसी को अपने बाते रखने का, हर किसी को कुछ भी बोलने का हग है We have rights to express our words तो क्यों कंगना हमेशा ही social media पे बस वो limelight में आने के लिए हमेशा ही tweets को उल्टे तरीके से retweet करती है किसी के भी tweets को और हमेशा ही सुर्खियों में चाही रहती है जो कंगना की बिलकुल ही अच्छी आदत नहीं है पर वो इस आदत से बाज नहीं आती है उन्हें लगता है कि वो जो भी retweet करती है वो बहुत सही होता है और वो लोगों के भावनाओं का, लोगों के सम्मान का कोई खयाल नहीं करती है हल जो कि वो अपने सम्मान की और लोगों के सम्मान की बहुत बाते करती है अपने tweet पे पर फिर भी वो tweet करते हुए लोगों के बारे में नहीं सोचती है कि उनका ये retweet कैसा पढ़ सकता है किसी के उपर आपको ये भी बता दे कि पहले भी कंगना रनाउत तापसी पन्नू को B-grade actress बोल चुकी है और वो खुद को शायद A-grade actress मानती है इसलिए वो उन्हे B-grade actress कह रही है नमस्कार